नमस्कार, मैं हूं रेणु कुमारी, आप देख रहे हैं public Asia news channel. IPL 2024 के आगाज से ठीक पहले चेन्नई सुपर किंग्स ने चौंकाने वाला फैसला लिया है। दरअसल इंडियन प्रीमियर लीग के सत्रहवें सीजन के सीएसके ने टीम की कमान ruturaj gaikwad के हाथों में सौंप दी है। यह दूसरी बार हुआ है जब ms dhoni की कैप्टनसी छीनकर कमान ruturaj gaikwad के हाथों में सौंपी गई है। बता दें, इससे पहले मुंबई इंडियंस के पूर्व कप्तान रोहित शर्मा को कप्तानी से हटाया गया था और हार्दिक पांड्या को टीम की कमान सौंपी गई थी। इसके बाद ms dhoni का नंबर लग गया, यानी ms dhoni इस सीजन चेन्नई की कैप्टनसी करते हुए नजर नहीं आएंगे। बता दें, चेन्नई का टूर्नामेंट के अपने पहले मैच में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर से भिड़ंत है। ipl 2024 की शुरुआत से पहले चेन्नई सुपर किंग ने बड़ा फैसला लिया है। सीएसके ने इंडियंस प्रीमियर लीग के सत्रहवें सीजन के लिए ruturaj gaikwad को टीम का नया कप्तान नियुक्त किया है। ms dhoni इस सीजन टीम की कैप्टनसी करते हुए नजर नहीं आएंगे। dhoni की कप्तानी में चेन्नई सुपर किंग ने अपने सीजन गुजरात टाइटंस को फाइनल में पटखनी देते हुए पांचवी बार आईपीएल की ट्रॉफी को अपने नाम किया था। ms dhoni की कप्तानी में चेन्नई सुपर किंग का प्रदर्शन बेहद शानदार रहा है। बता दें, dhoni की अगुवाई में सीएसके ने आईपीएल की ट्रॉफी को एक नहीं, दो नहीं बल्कि पांच बार अपने नाम किया है। बता दें, dhoni साल 2008 से टीम की कप्तानी संभाल रहे हैं। साल 2022 में सीएसके ने सीजन की शुरुआत से ठीक पहले रविंद्र जडेजा को टीम की कमान सौंपी थी। हालांकि जडेजा की कप्तानी में टीम का प्रदर्शन निराशाजनक रहा था और बीच सीजन में dhoni को दोबारा से कप्तान नियुक्त कर दिया गया था, जिसके बाद ruturaj gaikwad का प्रदर्शन पिछले कुछ सीजन में चेन्नई सुपर किंग की ओर से शानदार रहा। आखिरी सीजन में ऋतुराज ने खेले 16 मैचों में एक के स्ट्राइक रेट से खेलते हुए 590 रन कूटे थे। ऋतुराज के बल्ले से चार अर्धशतक निकले थे। वहीं ipl 2022 में सलामी बल्लेबाज ने 14 मैचों में तीन सौ अड़सठ रन जड़े थे, जिसमें तीन फिफ्टी शामिल रही थी। आपको क्या लगता है, ms dhoni का कप्तानी से हटाने के बाद ruturaj gaikwad मैच में ट्रॉफी को अपने नाम कर पाएंगे? हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही खेल की ऐसी तमाम जानकारी के लिए देखते रहें Public Asia News चैनल।